या यह उर्फी जावेद क्या पगला गई है कम कपड़े बहन पहन कर उर्फी जावेद नाम रख लिया इस शरीर प्रदशन करके अंगर प्रदशन करके I don't like it मतलब मुझे मज़े लग रहा है कि सबको मिलके उस बहन को समयाना चाहिए बिग बॉस OTT में उर्फी जावेद एक हफते ही रही लेकिन श्रूब से उन्हें जबदस लोक प्रयाता मिली वो अपने स्टाइल से हमेशा सुर्खेया बढ़ोती रही हालनकि कभी वो सोचल मीडिया पर ट्रोल होती है तो कभी सेलिब्रिटीज उन पर निशाना साथते हुई देखे जाते हैं उर्फी के कपडो और सेमी न्यूड लुक को लेकर हाल ही में एक महिला ने कहा कि उनकी खलाफ फत्वा ज़ारी हो महिला ने आगे यहां तक कहा कि पलिस को चाहिए कि उर्फी को गरफतार करे उर्फी ने उस महिला का विडियो अपने इंस्टा स्टोरी पर श्यायर करत विजवाब भी दिया अक्पामेटियन सुनिल पाल ने उर्फी के कपड़ों पर रियाक्ट किया है जिनों पहले ही अनुपम अफ़ी इमाक्टि सुधान शुपांची ने उर्फी को गहतिया बताया था इन सब के बीच सुनिल पाल का एक विडियो सामने आया है जिसमे उन्होंने उर्फी को समझाने की जरूरत की है जिस महिला ने उन पर F.I.R. किया है उसने सही कहा उर्फी का दिमाग खराब हो गया है और वो मुस्लिम नाम खराब कर रही है सिनल पाल ये कहते हुई नजराए कि उर्फी जावेद क्या पगला गई है उर्फी के खिलाब जिस महिला ने F.I.R. की मैं उनका धन्यवाद करना चाहूँगा मैं बहुत दिनों से उर्फी को देख रहा हूँ मुझे लगता है कि वो चौहादी ही थी कि ऐसा कुछ हो जिससे वो चर्च्वा में रहे भले ही वो गैर कानूनी क्यों न हो उर्फी जावेद नाम रख लिया हमारे पवित्र मुसलिम नाम से वो जिस तरह से खिलवाड कर रही है ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है वो आगे ये कहते हुए भी नज़राए कि सबको मिलकर उर्फी जावेद को उस बहन को समझाना चाहिए सजा मत दो समझाओ कि बेटा महनत करो काम करो सीखो ये शरीर प्रदर्शन करके तुमको दो चाह दिन के सफलता मिल जाएगी लेकिन शिकर नहीं मिलेगा मुझे लगता है कि वो चुहाती ही थी कि उनके बारे में चर्च आए हो यही वज़ा है कि वो कम कपड़े बहन कर जगा जगा चुहाती है कम कपड़े क्या वो ना के बराबर कपड़े बहनती है नियूज में रहने के लिए न्यूड होती है बहुत ही गलत नियत से आई है इस इंडास्ट्री में हाला जो भी रहे हो मेहनत कर सकती हो सुनिल ने आखरे में कहा कि इस तरह की फूहरता से वो बर्फी खाना चाहती है अपने आप को सुधारो और मेहनत करो इसे के साथ उन्होंने उर्फी जावेद को एक बड़ी सलहा दी उन्होंने कहा कि उर्फी जावेद बहन कपड़े बहन इस तरह की बाते उर्फी जावेद को लेकर सुनिल पाल जोकि एक जानिमने कमेजियन है उन्होंने अपनी एक वीडियो के ज़रे कही और इस वीडियो को सोशल मीडिया पर श्रायर किया है वल अब तक आक्टर सुर्फिजावेद ने इस पर अपना कोई बयान नहीं दिया है लेकिन देखना काफे दिश्यस्प होगा की सबको जवाब देने वाली उर्फिजावेद सुनिल पाल की इस बड़े बयान पर क्या जवाब देती है अब देती है